हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं ट्वेंटी थर्ड दिसंबर के पेपर टू का CDP, ठीक है? ट्वेंटी थर्ड दिसंबर, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर के पेपर टू का CDP. आइए शुरू करते हैं। Development proceeds in the direction of the longitudinal axis. ये मैं इसलिए इंग्लिश में दिखा रही हूँ क्योंकि ये आपको हिंदी में नहीं समझ में आएगा, अभी मैं हिंदी में भी दिखाऊंगी। Longitudinal axis, this principle of development is called up. Longitudinal मतलब होता है सिर से पैर तक, ऊपर से नीचे, लंबवत, ठीक है। तो ये कौन सा होगा? ये होगा सेफेलोकॉडल। अब आप इसको हिंदी में देखिए, आपको हिंदी में नहीं समझ में आएगा। विकास अनुदैर्ध्य अधोमुखी अक्ष की दिशा में आगे बढ़ता है, विकास का यह सिद्धांत क्या कहलाता है? इसको हिंदी में अगर लंबवत देता तो समझ में कुछ कुछ आ भी सकता था, ठीक है। इसलिए आप इस तरह का क्वेश्चन जो हिंदी में नहीं समझ में आता उसको इंग्लिश में जरूर एक बार देख के समझने की कोशिश करिए, ठीक है। Contemporary theorist consider childhood, childhood क्या है? As a social construction. Social construction जहां आता है वो सबसे ज्यादा पॉजिटिव आंसर होता है। As a scared period in all cultures, मतलब सभी कल्चर में ये एक स्केयर्ड पीरियड है, ऐसा नहीं है। As a period of great stress and anxiety, ये स्ट्रेस और एंजाइटी का पीरियड है। As a period of development till the age of puberty, puberty के एज तक ही डेवलपमेंट होता है। प्यूबर्टी होता है किशोरावस्था के समय का एज, ठीक है, उसके पहले का एज। समकालीन सिद्धांत बचपन को मानते हैं, बचपन को क्या मानते हैं? समकालीन सिद्धांत सामाजिक संरचना मानते हैं। सभी संस्कृतियों में पवित्र काल, पवित्र काल जैसा कहीं हम लोग कुछ पढ़े नहीं है। अधिक तनाव और चिंता ऐसा भी नहीं पढ़े हैं। किशोरावस्था तक ही विकास काल है ऐसा नहीं पढ़े हैं। किशोरावस्था के आगे लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, ठीक है।
प्रोग्रेसिव एजुकेशन, प्रोग्रेसिव एजुकेशन क्या है? प्रगतिशील शिक्षा। रेस्पेक्ट डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी को रेस्पेक्ट करता है। Ignores individual difference, individual difference को इग्नोर नहीं करता है। Use standardised assessment, standardised use नहीं करेगा बल्कि फ्लेक्सिबल यूज करेगा। इंडिविजुअल डिफरेंस को इग्नोर नहीं करेगा बल्कि रेस्पेक्ट करेगा। Ability based fixed grouping promotes, ability based fixed grouping नहीं होगा बल्कि अलग अलग एबिलिटी वाले बच्चों का ग्रुप बनाएगा, ठीक है। प्रगतिशील शिक्षा क्या करती है? विविधताओं का सम्मान करती है।
विविधताओं, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अनदेखा नहीं करती है। मानकीकृत आकलन मतलब स्टैंडर्डाइज नहीं होगा, योग्यता आधारित स्थिर समूह समूहीकरण नहीं बल्कि फ्लेक्सिबल ग्रुपिंग होगा, ठीक है। देखिए, बाल केंद्रित शिक्षण शास्त्र की बुनियादी मान्यता क्या है? विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रति प्रोत्साहित करने का सर्वोत्तम तरीका इनाम और दंड है। इनाम और दंड बाल केंद्रित शिक्षा में नहीं होता है, ठीक है। अध्यापन के दौरान विद्यार्थियों के अनुभवों और परिप्रेक्ष्यों को कक्षागत प्रक्रिया में शामिल किया जाना चाहिए। ये सबसे सही आंसर है। जब आप बच्चे को पढ़ाते तो उसके अनुभव और परिप्रेक्ष्य को आप क्लास में शामिल करिए। अधिगम वातावरण द्वारा संचालित, सिर्फ वातावरण द्वारा संचालित नहीं होता है, ठीक है। अधिगम पूरी तरह से पाठ्य पुस्तकों के इर्द गिर्द, पाठ्य पुस्तक केवल इर्द गिर्द नहीं, हर तरफ का अधिगम होना चाहिए। पाठ्य पुस्तक उनमें से एक चीज है, वन ऑफ द सोर्स, ये नहीं कि सिर्फ पाठ्य पुस्तक के इर्द गिर्द ही घुमाना है। Dash and dash are secondary agency, तो जहां जहां फैमिली है वो काट दीजिए, जहां जहां फैमिली है वो काट दीजिए, फैमिली जो है वो प्राइमरी है, तो जहां जहां फैमिली काट दीजिएगा तो आप सही ऑप्शन तक पहुंच जाइएगा। एक ही चीज इसमें आपको याद रखना है कि फैमिली जो है वो प्राथमिक है और सेकेंडरी जो है द्वितीयक है, इसी से आपका एक नंबर का फिक्स क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है, एक नंबर का क्वेश्चन पक्का। अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे, विकास के किस स्तर पर बच्चे परिकल्पना आधारित निगम, निगमनात्मक तार्किकता विकसित करते हैं? मतलब hypothetical deductive reasoning. Hypothetical deductive reasoning का आता है, हाइपोथेटिकल डिडक्टिव रीजनिंग आता है फॉर्मल ऑपरेशन में, ठीक है। जब बच्चा ग्यारह साल से बड़ा हो जाएगा, फॉर्मल ऑपरेशन में चला जाएगा, तब जाकर के उसको हाइपोथेटिकल डिडक्टिव रीजनिंग आएगा। पियाजे के अनुसार कौन से चार तत्व विकास को प्रभावित करते हैं? परिपक्वता, क्रियात्मकता, सामाजिक अनुभव और संतुलीकरण। संतुलीकरण, संगठन, संतुलीकरण, अनुकूलन, सांस्कृतिक उपकरण। सांस्कृतिक उपकरण जो है ये वाइगोत्स्की का है। संस्कृति, भाषा, सामाजिक अंतःक्रिया, सहपाठी पठन। संस्कृति, भाषा, सामाजिक अंतःक्रिया, सहपाठी पठन। सामाजिक अंतःक्रिया और सहपाठी पठन ये नहीं बोला है पियाजे। सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन, सजा का प्रस्तुतिकरण। सकारात्मक, नकारात्मक पुनर्बलन ये सब सब स्किनर का है। तो पियाजे का क्या है? पहला, ठीक है।
सोशल इंटरेक्शन पियाजे नहीं बोला है, सोशल इंटरेक्शन नहीं बोला है, लेकिन सोशल एक्सपीरियंस बोला है। सोशल एक्सपीरियंस क्या हुआ, मतलब बाहरी वर्ल्ड, फिजिकल वर्ल्ड के साथ एक्टिविटी करके बच्चा सीखता है, ठीक है, इंटरेक्शन करके नहीं, लेकिन सोशल एक्सपीरियंस मतलब वो फिजिकल वर्ल्ड के साथ एक्टिविटी करके सीखता है। बाकी ये तीनों ऑप्शन गलत है। कल्चरल टूल्स नहीं होगा, ठीक है, सोशल इंटरेक्शन भी नहीं होगा, पीयर ट्यूटरिंग भी नहीं होगा और निगेटिव पॉजिटिव इन्फोर्समेंट भी नहीं होगा। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे के स्वतंत्र प्रदर्शन का स्तर और उसके प्रदर्शन का वह स्तर जो कि वह वयस्क के मार्गदर्शन या अधिक जानकारी वाले समकक्षी के साथ काम करके प्राप्त करता है के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है? वाइगोत्स्की का तो जैसे यह फिक्स क्वेश्चन है, ठीक है, जेडपीडी के बारे में पूछ रहा है, जेडपीडी इसको इंग्लिश में देखिए, zone of proximal development, zone of proximal development. Lev Vygotsky के अनुसार सभी उच्चतर संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का आधार क्या है? लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बताइए। संतुलीकरण लेव वाइगोत्स्की बोला नहीं, अनुकूलन बोला नहीं, संगठन बोला नहीं, बस यही एक बात है जो वाइगोत्स्की का बोला हुआ है, ठीक है। कैरोल गिलिगन द्वारा लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत की प्रमुख आलोचना क्या है? आलोचना यह है कि उसने सिर्फ मेल के उसको लिया है सैंपल को, फीमेल के सैंपल को नहीं लिया है, ये है आलोचना, ठीक है। ये आलोचना है कि मेल के सैंपल को लिया है, फीमेल के सैंपल को नहीं लिया है। यह सिद्धांत बच्चों पर किए गए शोध पर आधारित नहीं है, ऐसा कैरल गिलिगन नहीं बोलती है। यह सिद्धांत नैतिक विकास के स्पष्ट सोपान नहीं, वो तो नैतिक विकास का ही बताता है, ठीक है। यह सिद्धांत बच्चों की संज्ञानात्मक योग्यता से संबंध स्थापित नहीं करता है। ये वो बोल रही है कैरल गिलिगन जो उसकी स्टूडेंट है, वो बोल रही है कि इसमें फीमेल के पक्ष को जो है नहीं लिया गया है, ठीक है, सिर्फ मेल सैंपल को लिया गया है, फीमेल सैंपल को नहीं लिया गया है, सिर्फ मेल सैंपल को लिया गया है, फीमेल सैंपल को नहीं लिया गया है। यही है इसका आलोचना, इसका आलोचना है सिर्फ मेल सैंपल को लिया गया है, फीमेल सैंपल को नहीं लिया गया है।
निशा अपनी सहेलियों और परिवार के सदस्यों की मनोदशा को समझ लेती है और यथा योग प्रतिक्रिया करती है। वह बड़ी होकर मनोचिकित्सक बनना चाहती है। वह निम्न में से कौन सी बुद्धि से संपन्न है जिसको उसे और अधिक से विकसित करना चाहिए? देखो, दूसरे की मनोदशा को समझ लेती है, जब दूसरे का जो मनोदशा समझ लिया तो क्या हुआ? इंटरपर्सनल हुआ, ठीक है। दूसरे का अगर कोई मनोदशा समझ लिया यानी कि इंटरपर्सनल हुआ। विद्यार्थियों द्वारा ग्रहित जेंडर रूढ़िवादों को भंग करने के लिए एक अध्यापिका को क्या करना चाहिए? विद्यार्थियों को उन रूढ़िवादों के साथ रहने देना चाहिए। ऐसे विविध उदाहरण साझा करने चाहिए जो उन रूढ़िवादों को चुनौती दे, बिल्कुल सही बात है। जो विद्यार्थी ऐसे रूढ़िवादों को व्यक्त करते हैं उनका मजाक, बच्चे का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, बच्चे का मजाक उड़ाना अच्छी बात नहीं है। अकादमिक क्षेत्रों में आकलन में उनके अंक कम, अब लो उसको नंबर कम दे देना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। हाशिए पर रहने वाले परिवारों के बच्चों की कक्षा में अक्सर अवहेलना की जाती है, तब भी जब वह कक्षा में अच्छा प्रदर्शन करते हैं। कक्षा कक्ष में इस प्रकार के आचरण के लिए निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कारकों का कौन समूह उत्तरदायी है? हाशिए पर रहने वाले परिवारों के बच्चों के प्रति शिक्षक अक्सर पूर्वग्रहित होते हैं, ये होता है, ऐसा होना नहीं चाहिए। टीचर को जो है बायस होना नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा होता है, ठीक है। टीचर के मन में पहले से ही होता है कि ये जो है इस समुदाय का है या ये यहाँ पर का बच्चा है, गरीब घर का है, तो ये अच्छा नहीं कर पाएगा। टीचर के मन में ऐसा पूर्वावना, पूर्वाग्रह होता है जिसके कारण कि ऐसा होता है, लेकिन वास्तव में टीचर को ऐसा करना नहीं चाहिए, ठीक है। सहपाठियों में विविध विविधता व इन बच्चों की सामाजिक पृष्ठभूमि में संवेदनशीलता का अभाव है, यह भी सही बात है। ना ना ही टीचर इतने अच्छे हैं कि वो पूर्वाग्रह को खत्म करे, जबकि टीचर को अपना पूर्वाग्रह खत्म करना चाहिए। टीचर के मन में ये होना चाहिए कि हर बच्चा सीखने में सक्षम है और हर बच्चा सीख सकता है, और जो उसका दोस्त है, सहपाठी है, उसके मन में भी उसके प्रति क्या होना चाहिए, एम्पैथी होना चाहिए, जो कि है नहीं, उसका अभाव है, ठीक है। हाशिए पर रहने वाले परिवार के बच्चों की शिक्षा को अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत शिक्षा से वंचित, ऐसा नहीं है। 9 में क्यों कहेगा कि इसको शिक्षा नहीं दो, उसमें तो और कहेगा ना कि हाँ भाई सबको शिक्षा दो, सबको इंक्लूड करो। तो फर्स्ट और सेकेंड इसका सही आंसर है। 14 देखिए, इसको इंग्लिश में ही देखिए, इंग्लिश में ज्यादा अच्छा से समझ में आएगा। 14 नंबर, As per National Education Policy 2020, the form of assessment in schools should shift from NEP 2020 जो है वो क्या कह रहा है, असेसमेंट को किससे किसमें शिफ्ट करना है, समेटिव से फॉर्मेटिव में शिफ्ट करना है, ठीक है, समेटिव से फॉर्मेटिव में शिफ्ट करना है। निम्न में से किस तरह के सवाल विद्यार्थियों में चिंतन के आकलन में मदद करेंगे, बताइए। क्वेश्चन नंबर 15, बहु विकल्प आधारित प्रश्न, मतलब जिसमें चार ऑप्शन दिए हुए हों, परिभाषाओं के लिए एक शब्द रिक्त स्थान वाले, फिल इन द ब्लैंक्स, संदर्भित चिंतनशील आधारित सवाल, प्रत्यास्मरण आधारित लघु सवाल, मतलब जो याद पे आधारित है वो कितना रट पाया, तो चिंतन में मदद कौन करेगा, संदर्भित चिंतनशील आधारित सवाल, ठीक है। 16 नंबर देखिए, वे विद्यार्थी जिन्हें वाच वैकल्य है उनके सफल समावेशन हेतु निम्न में से किसे वर्जित करना चाहिए। वाच वैफल्य मतलब उसको क्या है, डिसलेक्सिया है, ठीक है, डिसलेक्सिया है तो किसको वर्जित करना चाहिए, वर्जित मतलब हटाना चाहिए, किसको नहीं, किस काम को नहीं करना चाहिए, नहीं पूछ रहा है। बहु सम, बहुसंवेदी शिक्षा शास्त्रीय उपागम, ये तो अच्छी बात है। मानकीकृत आकलन, मानकीकृत आकलन मतलब होता है स्टैंडर्डाइज्ड असेसमेंट, वो नहीं करना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, डिफरेंशिएटेड होना चाहिए। व्यक्तिगत लक्ष्य समुच्चय ये भी अच्छा और लचीला पाठ्यक्रम भी अच्छा है, तो ये निगेटिव है, तो यही इसका आंसर है, क्योंकि पूछ रहा है क्या नहीं करना चाहिए। 17 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीतियां समावेशन को बढ़ावा देती है? बाधा मुक्त पहुंच, सहायक यंत्र और तकनीकी आधारित उपकरण, सामान्य या विशेष विद्यालय के साथ साथ गृह आधारित शिक्षा का विकल्प, या एक रूप संरचनाबद्ध पाठ्यक्रम और आकलन के तरीके। तो चौथा नंबर तो सीधा ही कट गया। एक रूप संरचनाबद्ध पाठ्यक्रम और आकलन के तरीके मतलब सबके लिए एक जैसा असेसमेंट, ऐसा तो करना नहीं है, स्टैंडर्डाइज्ड करना नहीं है, फ्लेक्सिबल करना है, डिफरेंशिएटेड करना है, ठीक है। तो हमारा पहला और दूसरा जो ऑप्शन है ये सबसे सही है, लेकिन सिर्फ पहला दूसरा ऑप्शन कहीं पर है नहीं, तो पहला दूसरा के साथ तीसरा भी सही है। अपसारी चिंतन विचारों में मौलिकता और नव उत्पाद जैसी विशेषताएं निम्न में से किससे संबंधित है, बताइए। डाइवर्जेंट थिंकिंग और विचारों में मौलिकता, इसको इंग्लिश में देखिए ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। Divergent thinking, originality, ideas and potential for novel production, ये सब किससे रिलेटेड है? ये सब क्रिएटिविटी से रिलेटेड है।
इंक्लूसिव एजुकेशन किस पर बेस्ड है? ये इंक्लूसिव एजुकेशन का अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा तो मैंने फर्स्ट लाइन उसमें यही बताया है कि इंक्लूसिव एजुकेशन जो है वो इक्विटी पे बेस्ड है, और उसमें मैंने बताया भी कि इक्विटी और इक्वलिटी में अंतर क्या होता है, ठीक है। निम्न में से कौन सी अध्यापन अधिगम सामग्री दृश्य बाधित विद्यार्थियों के समावेशन में मदद, मददगार होगी? हस्तलिखित नोट्स, मतलब दृश्यवादी मतलब उसको देखने में दिक्कत है, ठीक है। हस्तलिखित नोट्स, चित्र और आरेख, मानचित्र और ग्लोब, बताइए। उसको श्रव्य टेप, जब उसको देखने में ही दिक्कत है तो लिखा हुआ जितना चीज उसको आप दीजिएगा, लिखा हुआ चीज से तो उसको दिक्कत ही होगा ना, जब उसको देखने में दिक्कत है तो। 21 पढ़िए। निम्न में से कौन सा एक माध्यमिक विद्यालय स्तर की कक्षा में सामाजिक सांस्कृतिक ढांचे का लक्षण नहीं है? नहीं पूछ रहा है, ठीक है, नहीं पे ध्यान देकर आंसर करिएगा, नहीं नहीं देखिएगा तो आंसर गड़बड़ हो जाएगा। 21 लिख के आंसर करिए। 21 अधिगमकर्ताओं को विविध स्रोतों से सीखने के लिए प्रेरित करना, ये तो अच्छी बात है। अधिगमकर्ताओं के सवाल पूछे जाने की तारीफ करना, ये भी अच्छी बात है। सभी अधिगमकर्ताओं को एक जैसा जवाब देने और एक जैसे तरीके, देखिए सब बच्चा एक जैसा नहीं कर सकता है, इंडिविजुअल डिफरेंस है ना, तो सब एक, सबसे आप एक तरह का उम्मीद नहीं कर सकते हैं, तो तीसरा ही इसका आंसर होगा। 22 देखिए, निम्न में से कौन सा विद्यार्थियों ने समस्या समाधान कौशलों के लिए बाधक है? बाधक कौन सा है बताइए। प्रकार्यात्मक आबद्धता, स्थिरता, अनुरूपकों का प्रयोग, कारण प्रभाव संबंधित स्थापित करना, लक्ष्य साध्य साधन, लक्ष्य विश्लेषण। ये आप इंग्लिश में देखिएगा तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखिए 20 नंबर इंग्लिश में ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा, सॉरी 22 नंबर। फिक्स्डनेस जहां आ गया, फंक्शनल फिक्स्डनेस, तो क्या हो गया, फिक्स्डनेस गड़बड़ हो गया, ठीक है, गड़बड़ ही पूछ रहा है, हिंडर पूछ रहा है, बाधा पूछ रहा है। अनालॉजी का यूज करना सही है, एस्टेब्लिशिंग काउज इफेक्ट रिलेशनशिप भी अच्छा है, मींस एंड एनालिसिस भी अच्छा है। फिक्स्डनेस नहीं होना चाहिए, फिक्स्डनेस मतलब क्या होगा, रिजिड, रिजिडिटी नहीं होना चाहिए बल्कि फ्लेक्सिबिलिटी होना चाहिए, ठीक है। 23 का देखिए, अगर एक विद्यार्थी किसी क्रिया को मूल्यवान मानता है लेकिन उस क्रिया को करने के लिए उसके पास बहुत कम नियंत्रण हो, तो इस अवस्था में विद्यार्थी किस तरह के भाव का एहसास करेगा?
देखो, Which of the following emotion is likely to be experienced by a student when an activity is valued by him but he is given very low control? मतलब वो करना तो बहुत चाह रहा है, लेकिन किसी चीज को उसको करने की बहुत इच्छा है, वो करना चाह रहा है लेकिन वो कर नहीं पा रहा है। जब आप लोग कुछ करना चाहते हैं और नहीं कर पाते तो क्या होता है, फ्रस्ट्रेशन हो जाता है। अगर आप लोग कुछ करना चाहेंगे और नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन होगा। एक अध्यापक को बच्चों की विभिन्न घटनाओं के बारे में व्याख्या की चर्चा की कोई स्थान नहीं देना चाहिए, ऐसा है? ये बिल्कुल गलत बात है। कह रहा है कि टीचर को जो है विभिन्न घटनाओं के बारे में मतलब चर्चा करने के लिए, बच्चे को चर्चा करने के लिए देना ही नहीं चाहिए। ये तो बिल्कुल गलत बात है ना, बच्चे को चर्चा करने के लिए देना चाहिए। बच्चे अपने आप कारक व्याख्याओं को विकसित करने के लिए सक्षम नहीं होते, बल्कि बच्चे सक्षम होते हैं, उनको बस सपोर्ट की जरूरत होती है। बस टीचर उसको सपोर्ट करे, वो खुद सब कुछ करने में सक्षम होते हैं। इसमें करा है सक्षम नहीं होते, सक्षम होते हैं, बस उन्हें सपोर्ट की जरूरत होती है। तो दोनों ही बात गलत है, ठीक है। चौबीस पच्चीस लिख के आंसर करिए। एक अध्यापक के लिए महत्वपूर्ण है कि वो की में हर्षी का होगा, आया हुआ क्वेश्चन है। बच्चों की परासंज्ञान क्षमताओं के विकास पर बल दे, बिल्कुल सही बात है। परासंज्ञान क्या हुआ, बच्चा अपनी थिंकिंग के बारे में थिंकिंग कर सके, ठीक है, थिंकिंग अबाउट थिंकिंग। जब बच्चे अपनी धारणाओं और चिंतन के बारे में जागरूक होते हैं तब वे अपने अधिगम के नियमन में और अधिक योग्य हो। जब बच्चा खुद अपने सोच के बारे में सोच पाएगा तो वो ज्यादा अच्छे से उसका अधिगम होगा, ठीक है। ऐसा होना चाहिए, बच्चे को चिंतन करने के लिए कहना चाहिए, नहीं कि जो जो चीज हम पढ़ा दिए बस उसी को रट लो, जो चीज हम पढ़ा दिए उसी को रट लो, ऐसा बिल्कुल नहीं कहना चाहिए, बल्कि उसको खुद कहना चाहिए कि तुम खुद सोचो। तो दोनों ही सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, विद्यार्थी अधिगम के प्रति आतुर और अभिप्रेरित होते हैं जब, कब होगा बच्चा मोटिवेटेड बताओ? उन पर परीक्षण में अच्छा करने का तनाव और दबाव डाले, तनाव और दबाव में बच्चा अच्छा नहीं कर सकता है। सफलता पर पुरस्कार और असफलता पर दंड दे, पुरस्कार और असफलता पर भी दंड देने से नहीं होगा। अधिगम प्रक्रिया को पूरी तरह अपने नियंत्रण में नहीं, भाई टीचर को अपने नियंत्रण में नहीं रखना है पूरी तरह से, ठीक है। अधिगमकर्ताओं को संलग्न, संलगित करें और उन्हें अप-, अध्यापन अधिगम प्रक्रिया का अहम हिस्सा बनाएं। बच्चे को इंक्लूड करना है, ठीक है, बच्चे को इंक्लूड करिए और उसको पार्टिसिपेट करने दीजिए।
सत्ताईस देखिए, ट्वेंटी सेवन, किसी नए संप्रत्यय के अधिगम को सुसाध्य करने के लिए एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान को अनदेखा करना चाहिए। पूर्व ज्ञान को कभी भी अनदेखा नहीं करना चाहिए। नई जानकारी को विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान से जोड़ना चाहिए। ये बिल्कुल सही बात है। आप नई जानकारी को विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान से जोड़िए। विद्यार्थियों के सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ को अनदेखा करना चाहिए, अनदेखा नहीं करना चाहिए। जानकारी को संबंधित खंड, असंबंधित खंडों में, असंबंधित खंडों नहीं बल्कि संबंधित खंडों में प्रस्तुत करना चाहिए। कनेक्टेड चंक होना चाहिए, डिस्कनेक्टेड चंक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यही एक सही आंसर है, सेकेंड नंबर। ट्वेंटी एट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य के अनुकूल नहीं है? नहीं पूछा है, ठीक है, नहीं। बहु अर्थ निर्णय, सहयोग अधिगम, व्यक्तिगत गति के आधार पर अधिगम, कंठस्थीकरण। तो कंठस्थीकरण बहुत ही निगेटिव चीज है, तो यही इसका आंसर है, ठीक है। Which of the following kind of goal setting will intrinsically motivate students for learning? Learning learner जो है वो आंतरिक रूप से कब मोटिवेट होगा? जब गोल वो खुद खुद का डायरेक्टेड, सेल्फ डायरेक्टेड गोल जब होगा तब वो मोटिवेट होगा, ठीक है। टीचर डायरेक्टेड, पेरेंट डायरेक्टेड, और तुम खुद, आप लोग खुद सोचिए, जो काम आप अपनी मर्जी से करेंगे उसमें आप ज्यादा खुश होके करेंगे और करने में ज्यादा मजा आएगा। लेकिन किसी के टीचर के कहने पे, पेरेंट्स के कहने पे या दोस्त के कहने पे करेंगे तो वो आप प्रेशर में रह के करेंगे। आंतरिक रूप से मोटिवेटेड आप उसी में होंगे जिसको आप खुद करना चाहेंगे, ठीक है। दूसरे के कहने पे जो करेंगे उसमें आप आंतरिक रूप से मोटिवेटेड नहीं होंगे। अध्ययन अध्या अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में त्रुटि विश्लेषण क्या है? एरर क्या है? त्रुटि विश्लेषण अप्रासंगिक है, केवल विद्यार्थियों के लिए प्रासंगिक है, केवल अध्यापकों के लिए प्रासंगिक है, विद्यार्थियों और अध्यापकों दोनों के लिए प्रासंगिक। तो कहाँ गया? दोनों के लिए प्रासंगिक है, ठीक है। जरूरी है टीचर और अध्यापक दोनों के लिए। गलती करेगा तो बच्चे को भी पता चलेगा क्यों गलती हो रहा है, कहाँ गलती हो रहा है, टीचर को भी पता चलेगा। तो अध्यापक और टीचर दोनों के लिए जरूरी है। तो होप कि आपका ये क्लियर हुआ होगा। क्लियर हुआ तो वीडियो को लाइक करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में मुझे बताइए जरूर कि कितने नंबर आए आपको, थर्टी आउट ऑफ थर्टी कितने मार्क्स आए हैं, ये कमेंट करके बताइए, ठीक है। कमेंट करके बताइए कितने मार्क्स आए थर्टी में, अपने अपने मार्क्स बताइए आप लोग।